दोस्तों क्या आप अपने वजन को कम करना चाहते हैं? आपका वजन अगर बहुत बढ़ चुका है, उसे आप कम करना चाहते हैं, तो आप सही वीडियो के उपर आए हैं अगर आप कई तरह के डाइट प्लैन कर चुके हैं आप बहुत एक्ससाइज योगा कर चुके हैं फिर भी आपका वजन कम नहीं हो रहा तो आप इस वीडियो को जरूर देखें क्योंकि आज आपके वजन को कम करने की एक ऐसी चीज़ आपको बताऊंगा जो आपके घर में हैं लेकिन आपको उसे लेने का सही धंग नहीं वालो इसके लावा अगर आपको डाइबिटीज की प्रॉबलम है तो आप इस वीडियो को जरूर देखें डाइबिटीज यानि की मदुमे आप याँ आपके परिवार में किसी को भी डाइबिटीज है तो आप इस वीडियो को जरूर देखें तीसरा है गठिया, यानि कि जोडों में दर्द रहना, घुटनों में दर्द रहना, शरीर में अगर कहीं भी दर्द रहता है, घुटनों में दर्द रहता है, चलने फिरने में दिक्कत आती है, साइकल नहीं चला पाते, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आज उस छोटी सी चीज के जरीए मैं आपके इन सारी प्रॉब्लम्स का इलाज आपको बताऊंगा कैसे आपको उस चीज से सारी बिमारियां खतम करनी है दोस्तों वो चीज है अजवायन अजवायन हर घर में है आयरवेद में अजवायन को एक औशदी कहा गया है आयरवेद की किताब अश्टांग हरेदयम जिसे हजारों साल पहले महारिशी वागभट जी ने लिखा था वो कहते हैं कि अजवायन वात और पितनाशक है वात और पितनाशक क्या है ये भी मैं आपको समझाऊंगा वात का मतलब होता है गैस अगर आपके पेट में शरीर में गैस बनती है तो ये उसे खतम करती है पितनाशक है मतलब एसिडिटी अगर आपके शरीर में एसिडिटी है तो ये उसे खतम करेगी अब अगर आपके शरीर में वात है यनि वायू है गैस है तो उससे क्या-क्या बिमारियां आती हैं पहले उनके बारे में जानते हैं फिर आप समझ जाएंगे कि एजवायन से क्या-क्या ठीक होने वाला है जो वात में आपको बिमारियां होती है उनमें सबसे पहली बिमारी है पेट में गैस होना पेट में गैस ह जाए तो घुटनों में दर्द, अगर यह कमर में चली जाए तो कमर में दर्द, पेट में ही रहे तो पेट में दर्द, तो वात का मतलब हुआ, गैस और गैस का मतलब हुआ, गैस से होने वाली सारी बिमारियां, शरीर में दर्द, जोडों में दर्द, आपके पेट में आपके पेट में acidity होने से पेट में दर्द हो सकता है, पेट में कीडे हो सकते हैं, diabetes हो सकती है, heart diseases हो सकती है, high blood pressure हो सकता है, तो ये जितनी बिमारियां हैं ये पित्त के कारण हैं, वैसे हमारे श्रीर में जितनी भी बिमारियां आती हैं, उन में से 80% बिमारियां पित्त के कार इन सबी बिमारियों के लिए अच्छी है तो मतलब अजवाइन खालो आपका श्रीर वैसे ही स्वस्त रहेगा अब अजवाइन खानी कैसे है इसको आपको समझना होगा क्योंकि अजवाइन तो आप यूज करते ही होंगे लेकिन अजवाइन को लेने के भी अलग-अलग तरीक है रात को पानी में अजवाइन को भीगो कर रखना एक गिलास पानी में एक चमच अजवाइन को भीगो कर रखना सुपय उठकर खाली पेट उस अजवाइन के पानी का सेवन करना और अजवाइन को चबा कर खाना जब आप इस तरह से अजवाइन का सेवन करेंगे तो इसस आपको अनेको फाइदे होने वाले हैं जिनमें सबसे पहला फाइदा है आपका वजन कम होगा अगर आपका वजन भढ़ चुका है तो आपको ये सिंपल ट्रिक अपनानी है रात को एक गिलास पानी में एक चमच अजवाइन आप भिगो कर रखें और सुबह उठकर उस पानी का और उस अजवाइन का खाली पेट बिना ब्रश किये सेवन करें ऐसा करने से आपका वजन एक महीने में 5-10 किलो कम हो जाएगा और अगर आप लगातार 6 महीने ऐसा करते रहेंगे तो आपका वजन चाहे 100 किलो है आप उसे असानी से 60-70 किलो तक ला सकते हैं वजन को कम करन के लिए अजवाइन का पानी अदबुद है सबसे अच्छा है आपके लिए इसके रावा पेट में अगर गैस की प्रॉबलम है गैस है एसिडिटी है पेट से सबंदीत कोई भी समस्या हो आपको कॉंस्टिपेशन है आपको सुबह प्रेशर नहीं बनता कुछ भी प्रॉब आपकी गैस की प्रॉबलम दूर हो जाती है अजवाइन का पानी सुबह खाली पेट पीने से डाविटीज में बहुत राहत मिलती है अगर आपके घर में कोई भी डाविटीज का पेशेंट है तो उसे आप जरूर इस बात को बताइए उन्हें बताइए कि उन्हें सुबह श्रीर को लगती है तो हमें उसके बारे में कुछ नहीं मालूम होता हम बस डॉक्टर के पास जाते हैं डॉक्टर हमें वो बिमारी एक्स्प्लेइन नहीं करता डॉक्टर बस हमें दवाई देता है लेकिन आज मैं आपको थोड़ा डाविटीज को एक्स्प्लेइन कर उसने बस इतना का होगा यह बहुत खतरनाक है आपको सारी उमर दवाई खानी पड़ेगी ये लो गोली और हर हफ्ते हर महीने मेरे पास आते रहना इतना ही आपको डॉक्टर ने का होगा वो तो कए गई गई क्योंकि अगर आप उसके पास हर महीने जाएंगे तो हर बार उ ऐसा नहीं है कि सिरफ आपको चीनी से मिलती है मिठास हर मिठी चीज से मिलती है जब अब कुछ भी खाते हैं तो उसमें कुछ मात्रा मिठास की होती है शुगर की होती है हमारे श्रीर में एक इंसुलिन होता है जो की हमारे श्रीर में ही प्रोड्यूस होता है इसे पैंकरिय लिवर के पास pancreas है, वो pancreas insulin को produce करेगा, insulin का क्या काम है, जो भी आपने sugar खाई उसे energy में convert करना, अब अगर आपका pancreas insulin को कम produce करेगा, तो आपके शरीर में sugar energy में convert नहीं होगी, और वो sugar बढ़ती रहेगी, फिर आपको sugar की बीमारी हो जाएगी, लेकिन यह process simple है, आप इसको असानी से समझीए, आपको सिरफ इंसुलिन के प्रडक्शन को भडाना है, अपने पैन करियाज को मजबूत करना है, बस इतने ही आपको करना है, आपको दवाई नहीं खानी, जो आप दवाई खा रहे हैं, उससे आपका पैन करियाज पर कोई फेक्ट नहीं होता, वो दवाई सिरफ आपके sugar level को 16-24 गंटे तक maintain रखती है अगर आप चाहते हैं कि आपकी diabetes बिना दवाई के control रहे तो आपको अपने pencreas को मजबूत करना होगा कैसे मजबूत करेंगे अजवाइन का पानी पीकर सुबह खाली पेट जब आप अजवाइन का पानी पीएंगे तो इससे आपके pencreas per effect होगा जिससे pencreas insulin को बढ़ाने लगेगा insulin का production बढ़ेगा तो अपने आप ही आपका sugar level कंट्रोल में रहेगा कुछ लोगों के मन में डॉक्टर्स ने ये ब्रहम डाल दिया है कि ये diabetes की बिमारी ला इलाज है इसका इलाज है ही नहीं सार्य उमर दवाई खानी ही पड़ेगी ये सेम केस हाई BP के केस में भी डॉक्टर कहते हैं लेकिन हाई BP का सरल इलाज है सुबह उठते ही पानी पियो बस सुबह उठो पेट भरके पानी पियो सिरफ इतना करने से आप हाई BP खतम कर सकते हैं दूसरी चीज, भगवान शिव को बेल पत्र परिया है, उस बेल पत्र के जरीए हाई बीपी खतम हो सकता है, सुबह उठते ही दो से तीन बेल पत्र खालो, हाई बीपी एक महीने में खतम, चाहे वो 20 साल पुराना क्यों ना हो, हर तरह का हाई बीपी नॉर्मल हो सकता है, लेक परिशी इंफर्मिशन पाएं, और देखें आपका श्रीर कैसे बिना दवाईयों के, बिना डॉक्टर, बिना होस्पिटल, ऐसे ही घर में स्वस्त रहेगा, देखें अजवायन आपके घर में है, लेकिन उसको लेने का सही धंग नहीं मालूम, इसलिए हम उसका सही सेवन न परिशाने बिनाऍब ये vraag मालों, पर परिशाने हैं, पहले तो ये प्रॉबलम, 50-60ra के य rd के बाद आती थी, लेकिन आज कल ये प्रॉबलम, 30 के य rd के बाद भी आनी शुरू हो गई है, गठिया में आपको समझना होगा क्यूं होता है, डॉक्तर नहीं बताएगा क्यों वो बस दवाई देगा, गटिया क्यूं होता है, आपके जोडों में दर्द होता है, जोडों में यूरिक एसिड जमा हो जाता है, ये एसिड क्यूं होता है, आपके पित की प्रॉबलम है, पित मतलब एसिडिटी, अब पित के लिए अजवायन अच्छी है, पित में क्या होता तो जोड जब हमारे हिलेंगे, तो दर्द करेंगे। धीरे-धीरे ये दर्द बढ़ता जाएगा, हमारे जोड घिसने शुरू हो जाएगे। तो इसलिए आपको सिर्फ इतना करना है अपने बलड से अपने खून से एसिडिटी को कम करने हैं अपने पित्त को नॉर्मल पल ले कराना है कैसे करेंगे एसिड वाली चीजें खाना बंद कर दो चाई पीना बंद कर दो इसे भी आपको फायदा मिलेगा एसिड वाले मसाले लाल मिर्च खाना बंद कर दो इससे फाइदा मिलेगा अजवायन खाना शुरू कर दो अजवायन का पाने सुबह खाली पेट पीना शुरू कर दो इससे आपकी गठिया की प्रॉबलम कुछ ही महीनों में खतम हो जाएगी अब अगर बहुत जादा बड़ी स्टेज तक पहुँच चुकी है फिर आपको थोड़ा आयरुवेदिक और उपचार लेना पड़ेगा तो दोस्तो आज हमने आपको बताया कैसे अजवायन के जरिये आप अपने शुरीर को स्वस्त रख सकते हैं यह हमने कुछ ही फायदे बताए हैं जैसा हमने आपको बताया अजवायन पित्तनाशक है यानि शुरीर की 80% बिमारियों को अकेली अजवायन सही करती है तो अजवायन बहुत अच्छी है इसलिए ये हमारे घर की किचन में है ये घर की किचन में किनों ने डाली ये आयरवेद के रिशी मुनियों ने ही डाली है तो इसलिए जो आपकी घर की किचन में जो चीजें हैं वही चीजें आपके लिए सबसे अच्छी हैं जो चीजें ऐरवेद में कहीं भी डालडा का जिकर नहीं है, कहीं भी रिफाइंड का जिकर नहीं है, कहीं भी लाल मिर्च का जिकर नहीं है, और ये चीजें जब से हमने अपनी किचल में दाखिल की हैं, तब से बिमारियां ही बिमारियां हैं, क्यों हमें टीवी पर एड़र्टाइजमें तो वो रिफाइंड ही है प्लीज आप इसे अपने घर से निकालें और जो चीजें पुराने जमाने से हमारे कीचन में थी बस उनी को रखें और वैसे ही सबजियां बनाएं हो सके तो अलमीनियम के बरतन अपने घर से निकालें और नॉन स्टिक तो निकाल ही दें नॉन स्टि हम जिन्दा हैं तो हमें जिन्दा ही खाना होगा मार कर चीजों को खाने से फ्राई करके चीजों को खाने से चीजें मर जाती हैं और वो मरे हुए सेल्स हमें जीवित नहीं रख सकते इसलिए हमें बिमारियां लगती हैं हम बिमार होते हैं तो दोस्तों जितना हो सके कच्चा अगर 100% कच्छा खा सकते हैं फिर तो आपके लिए सबसे अच्छा है नहीं तो कम से कम 50% तो खाएं क्योंकि आयरवेद भी यही कहता है अगर आप कच्छा खाएंगे तो स्वस्त रहेंगे हमेशा खुशाल रहेंगे अपने परिवार के साथ अपने पैसों का मज़ा ले करें ताकि आप हमारे चैनल के साथ बने रहें और हमारी इन वीडियो को देखते रहें सी यू इन नेक्स वीडियो बबाई